पूरे भारत की सबसे पहली पसंद चाए पूरे भारत की सबसे मनपसंदीदा चीज है चाए जिसे पीने के लिए हमेशा हर दम एक वेक्ती तैयार रहता है ऐसे मैं अब आप अगर अपने आफिस के कलीक्स के साथ खड़े हों अपने रिस्तेदारों के साथ हों या अपने दोस्तों के साथ हों आपकी जुबां से एक लवज जरूर निकलता है आओ यारो चाए पिये और इस वक्त पूरे जवलपुर संसकार धानी में सभी की जुबां पर यह लवज चल रहा है एक बार फिर वापिस आ रहा है जवलपुर संसकार धानी का चाए कुम जी हाँ दोस्तों आपने नर्मदा में लगने वाले गौकुम के बारे में तो सुना ही होगा आपने मागंगा में लगने वाले कुम के बारे में भी सुना होगा लेकिन जवलपुर में लगने वाले इस चाय कुम्ड के बारे में आपने शाय अधी कहीं सुना होगा इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ अलग अलग प्रकार की चाय देखने को मिलेगी जी हाँ, इसमें आपको अलग अलग स्वाद वाली चाय देखने मिलेंगी अलग अलग तरीके से बनी हुई चाय देखने मिलेंगी और अलग अलग चाय वाले मिलेंगे और उनके अलग अलग कार नामे देखने को मिलेंगे लग भग में जवलपुर के राइट टाउन के MLB के पास NMT में होने जा रहा है जहां पर आपको एक साथ लगभग इतने चाय वाले देखने को मिलेंगे इतनी चाय की वेराइटिया देखने को मिलेंगी जवलपुर में लगने वाले इस कुम में आपको जवलपुर शहर के अलाबा आसपास के शहरों से भी आ रहे स्पेशल चाय वालों की चाय का विल्लुप्त उठाने का एक मौका मिलेगा हम जानेंगे इस चाय कुम के आयोजक पूर्व आई-एस ओफिसर वेद प्रकास्ट शर्मा से कि आखिर इसे आयोजद करने की सोच उन्हें कहां से मिली कैसे उनके दिमाग में आया कि उन्हें एक चाय कुम भी आयोजद करना चाहिए कोजा चॉदिस के चाय कुम जायोजद करने जा रहा है अस्थान है एनम्टी जो राइट टाउन में इस्थित है और एमलवी विद्याले के पास है उसके दो तरफ के स्ट्रेज पर यह आयोजद जवनपूर के चाय वालू के समाज में है और एक शाम चाय और चाय वालू के नाव है इतने वाले लोगों को भी परफॉर्म करने का यह सुल्क महां उसर दिया जाएगी कि यह एक गैर वेब्साइट आज़ें है संगी नुरित्य या फिर कुछ और इस तरह की चीजह है कि स्केचिंग को ही करते हो या फिर एक्रोब हमा मत्रित करते हैं इसके अतरिक गैर वेब्साइब तरीके से अगर कोई खस्तकला या ऐसी अपने किसी बात को भी सोकेस करना चाहता है तो भी दिखा सकता है कि ना सिर्फ चाय वालों का सम्माव करना बलकि शहर को जोड़ना और अनदुख हैं इस उस देसे से इस वर्स च आई जित दिया जाब लोगों को जोड़ना और चाय वालों के सम्मान में जैसा पिछली बार भी शहर के बहुत सारे चाय वालों ने भागिदारी की थी और एक से एक अच्छी चाय और अलग-अलग स्वात के बहतरी चाय का लुथ लेने का हम सबों का उसर मिला था वो उसर प्लेटफॉम होगा जहां वो अपने प्रतिभा अपना कॉसल दिखा पाएंगे वो आर्ट, फाइन आर्ट या इस तरह की चीज हो या फिर कोई और कॉसल की बाद हो जैसे अक्रोबैटिक्स है, स्टेंड़क कॉमेडी है या कोई मैजिक दिखाना चाहे या स्केचिंग करन चाहे या फुडवाल, फ्रियस्टाइल, ड्रिबलिंग कोई करे तो इस तरह के गुची रखने वाले एक से एक लोग हैं और युवाओं में असीम छंता है, उनको भी प्रियोफ कॉस्ट एक प्लेटफॉर्म देने की बात है, वो आएं और अपनी प्रतिभार का जहां उत्समों के माध्यम से शहर का परेटन बढ़ता है और एक दिन शहर ऐसा भी हो सकता है कि जवलपूर को सीटी ओफ फेस्टिबल्स और इवेंट्स के रूप में लोग जाने, चाई के पर्टिक्लरली चाई को ही फोकस किया गया है, चाई बनाने वाले कई दुसरे शह चाई वाले सब रहेंगे, तो सभी मिलके और एक दूसरे से जोडने का व्यासर है, दूसरे सहर के लोग भी जवलपूर आएंगे, जोडएंगे, कुछ यहां की चीजने देखेंगे, जाएंगे, तो हमारे सहर के लिए भी एक आउसर होगा, तो अपनी बात, अपनी खुज आपने नहीं लगनागे, उसके काई मिलके लें, और अपनी चाए और पूसरे सहर के लगने में, किसी ने कहाए, मैं रहें के लागने लगने, तो मसाला चाय तो साइकड़ तरह की चाय है और उसका आनंद हम मिलके लोग लें और उत्सव में चाय वालों के सम्मान में और मिलके हम आनंद उठाएं और हम चाय पे और अपने चाय वालों पे गर्व करें और वो भी इस बात्सी उत्तर सहीत हों इसी के लिए आप जिए